सब्सक्राइब कीजिए मेरे channel ABC of gardening and all को और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, जिससे आने वाले हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँच सके।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सभी को ऋतु का प्यार भरा नमस्कार और आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में ABC of gardening and all में स्वागत है। और फ्रेंड्स, अपने कई व्यूअर्स की डिमांड पर मैं ये वीडियो लेकर आई हूँ। हालांकि मैं खुद भी ये चाहती थी, क्योंकि Kochia मेरे सामने आप देख रहे हैं, ये Kochia है और Kochia जो है <clears throat> ये तभी खूबसूरत लगता है जब ये अपना पूरा शेप ले ले, और इसको लगाया भी इसीलिए ही जाता है कि Kochia जो है एक गोल बुश के रूप में ग्रो होता है। तो ये आप देख रहे हैं मेरे सामने ये Kochia रखा हुआ और मेरा प्लांट जो है पूरी तरीके से अपना शेप खो चुका है। और उसका कारण ये है कि एक तो निगलिजेंस होता है, और मैं बहुत समय इस समय समर्स में काफ़ी समय मैं बाहर रही हूँ तो मैं इसकी pruning पे ध्यान नहीं दे पाई, क्योंकि Kochia एक ऐसा प्लांट है हर फिफ्टीन डेज़ में इसको pruning चाहिए इसकी शेप को मेंटेन करने के लिए। तो हालांकि मेरे प्लांट्स में जो लंबी लंबी ट्विग्स आप देख रहे हैं, इसमें काफ़ी सारे सीड्स भी आ चुके हैं, लेकिन देखिए Kochia जो है ये एक समर प्लांट है और ये गर्मियों में मतलब आप लगा दीजिए मार्च से लेके ये अक्टूबर नवंबर तक बहुत अच्छे से सस्टेन कर सकता है। तो यदि आप इसका प्रॉपरली देखभाल करें तो। और सीड्स जो हैं ये जब प्लांट जो है बहुत मैच्योर हो जाता है और उसके बाद में जब आप सीड्स लेते हैं तो वही सीड्स जो हैं वो बहुत ही आ, कहना चाहिए उसकी फर्टिलिटी बहुत अच्छी होती है, गुणवत्ता बहुत अच्छी होती है। तो मेरे सामने ये जो प्लांट रखा आप देख रहे हैं, ये पूरी तरीके से अपना शेप खो चुका है। यहाँ वहाँ इसकी डालियाँ जो है वो झूम रही हैं, तो बाहर निकल चुकी हैं और ये बड़ा ही अगली सा लग रहा है। तो इसके शेप को मेंटेन करने के लिए pruning बहुत ज़रूरी है। आप हर पंद्रह दिन में इसकी pruning करते जाइए। और pruning करते समय आप देख रहे होंगे कि मैं जो है इसको लंबी लंबी जो डहन डालियाँ हैं उनको मैं कट करके और उनको एक तरफ रख रही हूँ, क्योंकि ये जब आप इसे प्रून कर देते हैं तो इसमें से कई सारी छोटी छोटी डालियाँ निकलती हैं जो प्लांट को बहुत बुशी बना देती हैं और उसकी खूबसूरती को बना देती हैं। बेसिकली हमें इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना पड़ता है कि जब आप इस तरीके की pruning वगैरह कर दें तो pruning करने के बाद में आप इसे समय समय पर लिक्विड फर्टिलाइज़र डालिए, क्योंकि लिक्विड फर्टिलाइज़र जो है वो इंस्टेंटली एब्जॉर्ब हो जाता है जड़ों में। और और ऊपर से भी आप स्प्रे कर दीजिए जब तक कि ये बिल्कुल बूंद के रूप में टपकने ना लगे। तो उससे भी एक एक्स्ट्रा एनर्जी प्लांट को मिल जाती है और उनकी लीव्स जो हैं वो बहुत ग्रीन हो जाती हैं। अच्छा, ये जो प्लांट है ये एवरग्रीन प्लांट है, तो इसमें खाद का विशेष विशेष ध्यान रखना पड़ता है कि आप जैसे आपने अभी इसको प्रून कर दिया, प्रून करने के बाद में आप इसमें इसकी जड़ों में किनारे किनारे से थोड़ा सा कंपोस्ट डाल दें या वर्मी कंपोस्ट जो भी आपके पास में खाद अवेलेबल है वो आप डाल दीजिए और लिक्विड फर्टिलाइज़र जो है आप ऊपर से टहनियों पे स्प्रे कर दीजिए। तो अभी देखिए बारिश का सीज़न आ रहा है, बारिश में जो है Kochia बहुत अच्छा ग्रो होता है, तो और इसकी शेप को मेंटेन करने के लिए ज़रूरी है। तो ये आप देख रहे हैं मैंने करीबन काफ़ी सारी pruning कर ली है और pruning करते समय बहुत ज़्यादा प्रून आप मत कीजिए, यदि आप ज़्यादा प्रून करेंगे तो ये प्लांट जो है ये मर भी सकता है। तो इसे बहुत ज़्यादा प्रून आप मत कीजिए, बस हल्का हल्का ऊपर से देख लीजिए कि ये आपका शेप जो है ये मेंटेन कर ले और एक बलून की तरह शेप ले ले, क्योंकि Kochia जो है इसी के लिए फेमस है अपने शेप के लिए और इसी के शेप को मेंटेन करने के लिए हमें प्रून करना पड़ता है। तो अभी जब आप प्रून कर लेंगे और इसमें खाद वगैरह डाल देंगे तो आपका प्लांट जो है ये बहुत अच्छा शेप ले लेगा। दूसरी बात, आप हर पंद्रह दिन में इसे प्रून करते जाइए जब तक ये प्लांट आपके पास है, क्योंकि नवंबर एंड में या अक्टूबर एंड में जैसे ही ये मैच्योर हो जाता है या हल्का हल्का सूखने लगता है तो उसमें उस दौरान खुद ब खुद सीड्स जो है वो डेवलप हो जाते हैं। तो उस समय आप इसका सीड्स जो है वो कलेक्ट करके रख लीजिए अपने नए सीज़न के लिए। और अभी जो मेरे पास क्वेरीज आई थी कि क्या हम टहनियों से लगा सकते हैं, नई ब्रांचेस से कोचियों, Kochia को ग्रो कर सकते हैं, तो आप अभी देखिए बारिश का मौसम ऑलमोस्ट लग गया है, तो इस दौरान आप कटिंग से भी प्रोपगेशन करके आप लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Bye bye, thanks for watching, happy gardening, bye.